Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट Daily Vocabs का डिस्कशन करता हूं, तो उसी सिलसिले को हम कंटिन्यू रखेंगे और आज डे 90 है जिसमें एंटर कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो अगर हम बात करें, हमारे पास जो पहला वर्ड है आज वो है इंक्रीमेंटल। इंक्रीमेंटल एक एडजेक्टिव होता है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है इंक्रीजिंग और adding on, specially in a regular series. मतलब किसी चीज़ में लगातार निरंतर कुछ बढ़ाया जा रहा है तो वो इंक्रीमेंट किया जा रहा है, ठीक है, तो वो कहलाता है इंक्रीमेंटल। इंक्रीमेंट सैलरी वाला जो इंक्रीमेंट होता है वैसा ही वाला, यही वाला, वही वाला इंक्रीमेंट है। आपकी सैलरी में कुछ थोड़ी सैलरी और थोड़े पैसे और ऐड कर दिया जाए तो इंक्रीमेंट हो गया ना, तो वही चीज़ है। इसमें लगातार निरंतर कोई चीज़ बढ़ाई जा रही है तो वो इंक्रीमेंटल कहलाती है, ठीक है। एक शब्द में कहें तो बढ़ाना या जोड़ना आप बोल सकते हो। सिनोनिम की बात करें तो ग्रेजुअल और पीस मील हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो सब्सट्रैक्टिव और नॉन लीनियर हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोगों ने कमेंट किया था मुझे कि सर वोकैब का जो सिनोनिम और एंटोनिम होता है वो चार चार पाँच पर लेकर आया करिए। तो मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि वोकैब पढ़ो, उसे बर्डन मत बनाओ, ठीक है। जब तुम चार चार पाँच पाँच सिनोनिम पढ़ने शुरू कर दोगे तो तुम्हें बर्डन होने लगेगा। मैं दस वर्ड ऑलरेडी लेकर आता हूँ और दस वर्ड में हर एक वर्ड के दो सिनोनिम और दो एंटोनिम लाता हूँ। आप खुद जोड़ कर बताओ कि टोटल कितने वर्ड हो गए। चालीस तो सिर्फ सिनोनिम एंटोनिम हो गए और दस वर्ड पचास। अगर मैं चार पाँच लेकर आने लग गया तो सौ से ऊपर वर्ड जाने लग जाएंगे, फिर तो एक बर्डन बन जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पढ़ो, रेगुलर पढ़ो, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, लगातार पढ़ने की होनी चाहिए ना। ऐसा नहीं कि एक महीने पढ़ा फिर छोड़ दिया तो वो बेकार है पढ़ाई। फिर कंसिस्टेंट पढ़ो, थोड़ा थोड़ा पढ़ो, लेकिन पढ़ते रहो, ठीक है। चलो सेंटेंस में इसका यूज देखें तो the incremental benefit are not enough to compensate for overall poor pay. तो जो इंक्रीमेंटल बेनिफिट मिला है वो ओवरऑल जो पे है हमारा उसके उसको कॉम्पनसेट नहीं करता। कॉम्पनसेट मतलब करने वाला वो बेकार है, कंपनसेट करना बेकार चीज़ है, वो उससे कोई फायदा नहीं होने वाला, वो हमें पूरत पूर्ति नहीं करा करा पाएगा ना। तो जो इंक्रीमेंटल बेनिफिट मिला है हमें वो हमारे लिए सही नहीं है, बढ़िया नहीं है, हमें और भी चीज़ें चाहिए, ऐसा सेंटेंस में कहा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला जो वर्ड है वो है एम्ब्रेस। एम्ब्रेस एक वर्ब होता है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इंक्लूड और contain something as a constituent part. तो किसी चीज को ना इंक्लूड करना किसी चीज के अंदर, उसका मतलब हक मान के, ऐसा बोल सकते हो, एक घटक भाग के रूप में कुछ शामिल करना या शामिल करना, ठीक है। तो किसी चीज़ को इंक्लूड करना किसी दूसरी चीज़ के अंदर, वो कहलाता है एम्ब्रेस करना, ठीक है। तो शामिल करना आप एक सेंटेंस में से कह सकते हो। सिनोनिम की बात करें तो इन्वॉल्व करना और कंटेन करना हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो रिजेक्ट करना और एक्सक्लूड करना हो जाएगा। सेंटेंस में अगर इसका यूज देखें तो the new rule have been embraced by the by government watchdog organisation. तो गवर्नमेंट की वॉचडॉग ऑर्गेनाइजेशन, वॉचडॉग ऑर्गेनाइजेशन वो होती है जो गवर्नमेंट के लिए काम कर रही होती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट की जो वॉचडॉग ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या कर रही है, नए रूल को एम्ब्रेस्ड कर रही है, ठीक है, इंक्लूड कर रही है, इम्पोज कर रही है, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है चैंपियन। चैंपियन अच्छा वर्ड है, मैंने कभी कुछ दिन पहले ही कराया था। वर्ब होती है, इसका मतलब क्या होता है, टू सपोर्ट और fight for a particular group of और आइडिया, मतलब किसी पर्टिकुलर ग्रुप को या किसी पर्टिकुलर आइडिया को सपोर्ट करना, उसके लिए लड़ना, वो चैंपियन कहलाता है, ठीक है। एक शब्द में कहें तो समर्थन करना आप इसे कह सकते हैं। सिनोनिम की बात करें तो वॉसीफोरस और आउटस्पोकन हो जाएगा, मतलब मुंह खुल खुल कर उसका बोलना, उसको सपोर्ट करना। और एंटोनिम की बात करें तो अपोज करना और क्रिटिसाइज करना हो जाएगा। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो she is championing a new law that will protect the environment. तो वो वह जो है एक नए लॉ का सपोर्ट कर रही है जो, जो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने वाली है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है स्लैम। स्लैम एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है to put something somewhere very quickly and with a great force, मतलब किसी चीज को कहीं बहुत तेजी से ऐसे फेंक देना, रख देना, पटक देना, ठीक है, वो कहलाता है स्लैम करना, ठीक। वो बोल सकते किसी वस्तु को बहुत शीघ्रता से और अत्यधिक बल के साथ कहीं रख देना, वो कहलाता है स्लैम करना। मतलब गुस्से में आए, मान लो गुस्से में आए, फोन लिया हुआ ऐसे पटक दिया लाके बैठ के, तो वो स्लैम किया है अपने फोन को, ठीक है। चलो एक शब्द में कहें तो पटक देना आप इसे कह सकते हो। सिनोनिम देखें इसके तो बैंग या शट या क्लोज नॉइसली, मतलब डोर, डोर को बहुत तेजी से क्लोज करना या बंद करना ऐसा बोल सकते हो, वो स्लैम करना होता है। एंटोनिम की बात करें तो जेंटली और सॉफ्टली हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में यूज देखें तो he slammed the book down on the table and stormed out. तो उसने क्या किया है, बुक को बहुत नीचे तेजी से टेबल पर रखा है, एंड स्टॉर्म्ड आउट मतलब तेजी से बाहर चला गया, ठीक है, ऐसा बोला है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वह है वो। वो एक वर्ब होता है, इसका मतलब होता है to make a firm firm promise और डिसीजन टू do something, मतलब एक प्रॉमिस करना, कसम खाना टाइप कि ये काम हम करेंगे, डिसीजन टू do something, किसी काम को करने के लिए कसम खाना, ऐसा बोल सकते हो। तो वो का एक सिंपल सा मतलब होता है कसम खाना, ठीक है। किसी कार्य को करने के लिए दृढ़ वचन देना या निर्णय लेना, ठीक है, ऐसा बोल सकते हो। तो एक शब्द में अगर कहें तो कसम खाना आप इसे कहते हो, तो वो करते हैं, हम कसम खाते हैं, ठीक है।
सिनोनिम हो जाएगा स्वेर या प्लेज और एंटोनिम हो जाएगा ब्रेक या डिनाई, ठीक है, किसी चीज़ को तोड़ देना। और बात करें इस सेंटेंस में इसका यूज कैसे किया है, तो we would never to discuss the subject again, तो हम ये कसम खाते हैं कि हम पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में डिस्कशन नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है पुटेटिव। पुटेटिव एडजेक्टिव होता है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कॉमनली एक्सेप्टेड और सपोज, मतलब किसी चीज़ के बारे में आ, सब सर्वहित, सबके द्वारा, सब हर किसी के द्वारा मान लेना, एक्सेप्ट कर लेना, ऐसा कहता है। सिर्फ मानना, कंफर्म नहीं होना उस चीज़ के बारे में, लेकिन उसको मान लेना, सभी लोग उसे मानते हैं कि हाँ भाई ये चीज़ हुई होगी, ये चीज़ हुआ होगा कहीं पे, तो वो पुटेटिव कहलाता है, ठीक है। आमतौर या पर स्वीकृति या मानना, ठीक है, ऐसा बोल सकते हो। तो एक शब्द में आप संभावित मानना कह सकते हो, अप्रॉक्सीमेट उस चीज़ को मान लिया गया है। और सिनोनिम की बात करें तो सपोज्ड या अज्यूम्ड हो जाएगा, और एंटोनिम की बात करें तो जेन्युइन या एक्चुअल हो जाएगा। बात करें सेंटेंस में से कैसे यूज किया गया है, तो for six years we have enjoyed the benefit of putative membership. तो छः साल तक हमने जो हमारे पास संभावित मेंबरशिप थी वह उसको हमने एंजॉय किया, ठीक है। मानने वाली, कुछ लोग मानते थे कि हम लोग मेंबर हैं पर्टिकुलर चीज़ के, तो हमने छः साल तक ऐसे उस चीज़ को एंजॉय किया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड हमारे पास वो है डिवॉइड। डिवॉइड एक एडजेक्टिव होता है। इसका मतलब होता है not having a particular quality, किसी चीज़ के बारे की आ, को लेके पर्टिकुलर क्वालिटी ना होना, ठीक है, वो कहलाता है डिवॉइड, ठीक है। एक शब्द में कहें तो रहित आप बोल सकते हो, किसी चीज़ से आप रहित हो, ठीक है, पर्टिकुलर चीज़ के लिए आपको जाना है और वो क्वालिटी आपके अंदर नहीं है तो आप उस चीज़ के लिए रहित हो। सिनोनिम की बात करें तो लैकिंग होना, लैक होना मतलब लैक मतलब कमी होना होता है, और वैकेंट मतलब खाली होना। और एंटोनिम की बात करें तो फिल्ड है, भरा हुआ है और स्टफ्ड है, ठीक है। सेंटेंस में अगर हम इसका यूज देखें तो he devoid of any ambition और गोल, तो उसके पास जो है किसी भी तरह का एम्बिशन या गोल नहीं है, वो एम्बिशन या गोल से रहित है, ऐसा सेंटेंस में कहा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है यूफोरिया। यूफोरिया एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है an extremely strong feeling of happiness, मतलब एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग फीलिंग, खुशी की बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग फीलिंग होना, वो कहलाता है यूफोरिया। खुशी की एक बेहद मजबूत भावना होना वो यूफोरिया कहलाता है, ठीक है। तो उत्साह एक शब्द में आप इसे कह सकते हो। सिनोनिम की बात करें तो डिलाइट होना, ग्ली होना, हैप्पीनेस होना, ये सारे इसके सिनोनिम हो जाएंगे। एंटोनिम की बात करें तो मिजरी होना, डिप्रेशन होना, सैडनेस होना, ये सारे इसके एंटोनिम हो जाएंगे, ठीक है। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज किया गया तो me and my friend have euphoric feeling because we work together on this channel. तो मैं और मेरा दोस्त जो है हमको यूफोरिक उत्साह की फीलिंग होती है, हैप्पीनेस की फीलिंग होती है, क्यों? क्योंकि हम एक साथ मिलकर इस चैनल पर काम करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है हमारे पास वो है बेस्टो। बेस्टो एक वर्ब होता है, इसका मतलब होता है to give something to somebody, specially to show how much he she is respected. तो मतलब किसी को, किसी का सम्मान करते हुए कोई चीज़ प्रदान करना वो बेस्टो कहलाती है, ठीक है। जैसे अवार्ड्स दिए जाते हैं, अर्जुन अवार्ड, अभी भारत रत्न दिया गया, तो ये सारी चीज़ें बेस्टो करनी होती है ना, किसी को सम्मान देने के लिए उनको वो चीज़ दी गई, ठीक है, तो वो कहलाता है बेस्टो करना। तो प्रदान करना आप इसे एक शब्द में कह सकते हो। सिनोनिम की बात करें तो प्रेजेंट टू या अवार्ड टू हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो विथ होल्ड या डिक्लाइन हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में अगर इसका यूज देखें तो the title was bestowed on him by the president. तो जो टाइटल है उसे जो प्रेसिडेंट है उनके द्वारा उसे प्रदान किया गया, ठीक है, ऐसा सेंटेंस में बोला गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है डॉन। डॉन एक नाउन होता है, ये वो वाला डॉन नहीं है, डी ओ एन, ये डी ए डब्ल्यू एन है, ठीक है। डॉन एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है द ईगर अर्ली मॉर्निंग, मतलब एक बहुत ही सुबह सुबह एकदम, when light first appear in the sky, या फिर आप कह सकते हो द बिगिनिंग, किसी भी चीज की शुरुआत, ठीक है। अच्छा, डॉन एक कंट्री का न्यूज़पेपर का नाम है, अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट सेक्शन में बताना किस कंट्री के न्यूज़पेपर का नाम है ये, ठीक है। तो किसी चीज़ की शुरुआत या एकदम अर्ली मॉर्निंग वो आप बोल सकते हो, ठीक है। एक शब्द में इसे हम शुरुआत कहेंगे, ठीक है। और सिनोनिम की बात करें तो बिगिनिंग या इनिशिएटिंग हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो एंड और कंक्लूजन हो जाएगा। बात करें सेंटेंस में इसे कैसे यूज किया गया है तो a new era seem to be about to dawn for the coach and his young team. तो जो कोच है और उसकी यंग टीम है उसके लिए एक नए एरा की शुरुआत होने वाली है, ठीक है, ऐसा बोला गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अब बात करते हैं ईडियम फ्रेजेस की, ठीक है। अभी हमारे वोकैब्स खत्म हो चुके हैं, तो पहले जो ईडियम हमारा वो है गेट योर एक्ट टुगेदर। अगर कोई बैकग्राउंड नॉइस सॉरी तो I am really sorry for that, पता नहीं क्यों आज ये लोग बहुत हल्ला मचा रहे हैं यार, ठीक है। गेट योर एक्ट टुगेदर का मतलब क्या होता है? गेट योर एक्ट टुगेदर का मतलब होता है वर्क बेटर और लीव, या तो अच्छे से काम करो या फिर छोड़कर चले जाओ, ठीक है। मतलब काम करना है तो शिद्दत से करिए, अदरवाइज उसे मत करिए, सीधा साधा, ठीक है। तो गेट योर एक्ट टुगेदर हो जाएगा। Give someone the benefit of the doubt, तो किसी को बेनिफिट ऑफ डाउट देने का मतलब होता है ट्रस्ट व्हाट समवन से, मतलब किसी ने कुछ कहा आप मान लो डायरेक्ट, कुछ कोई आर्ग्यूमेंट करो ही ना, सीधे मान लो किसी ने कुछ बोला हाँ ठीक है जाओ सही है, है ना, तो वो कहलाता है give someone the benefit benefit of doubt. Next अब फ्रेजल वर्ब की बात करते हैं। ब्लैकआउट का क्या मतलब होता है? ब्लैकआउट का मतलब हो जाएगा टू फेंट, लूज कॉन्सिक्वेंसेस, मतलब एकदम हक्का बक्का हो जाना, अपना कॉन्सिक्वेंस, अपना आपा खो देना, अपना जो एकदम जो है ना कि आपको पता ही नहीं क्या हो रहा है, कॉन्सिक्वेंस ही नहीं, आप, आपको पता ही नहीं है कि चीज़ें क्या चल रही हैं। तो Rohit fell in the park parking lot and blacked out. तो रोहित जो है वो पार्किंग लॉट में गिर गया, फेल मतलब गिर गया और ब्लैक आउट हो गया, मतलब उसको पता ही नहीं है, एकदम बेहोश हो गया, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट है black off, block off. Black out वहां पे था, यहाँ पे ब्लॉक ऑफ है। ब्लॉक ऑफ का क्या मतलब होगा? ब्लॉक ऑफ का मतलब होगा to separate using a barrier.
मतलब किसी चीज़ को अलग कर देना, ठीक है, एक बैरियर लगा के उस चीज़ को अलग कर देना, अलग अलग, ठीक है, बीच में एक दीवार खड़ी कर देना, कुछ भी खड़ा करके उसको अलग कर देना। तो एग्जाम्पल की बात करें तो the police blocked off the street after the explosion. तो जो एक्सप्लोजन हुआ उसके बाद पुलिस ने जो स्ट्रीट है उसको ब्लॉक ब्लॉक्ड ऑफ कर दिया। ब्लॉक्ड ऑफ का मतलब उस चीज़ को बैरियर से बंद कर दिया, अलग ब्लॉक कर दिया, अलग कर दिया, ठीक है, ऐसा बोल सकते हो। तो आज फिलहाल वीडियो में इतना था। दो आपके लिए इंपॉर्टेंट वोकैब्स लेकर आया हूँ, एक है यूफोरिया और एक है पुटेटिव। कोशिश करना है आपको एक सिनोनिम एक एंटोनिम दोनों के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और अगर बना सकते हैं तो एक सेंटेंस बना के फ्रेम करके कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है, मैं उस पर रिप्लाई भी करूंगा। चलिए फिलहाल वीडियो में इतना था। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.